बाकी बड़े उम्र के लोग अलग हैं एक लाख युवक जान गमाते हैं हर साल लापरवा ड्राइविंग के कारण आप सोचिए 25 साल लगते हैं एक बच्चे को पाल कर बढ़ा करने में और 25 सेकिंड में लापरवा ड्राइविंग के कारण वो लाश में बदल जाता है क्या बीटती होगी उस मां के उपर जो अपने जाते हुए बेटे की पीठ देखती है और आते हुए बेटे का मुह नहीं देख पाती हैं आप लोग क्या सोचते हैं अगर आप अपनी पावर दिखाना चाते हैं तो मिलखा सिंग की तरह तेज दोड़िये या कि आप निरत चो देशिंग दिखते हैं तेज गाड़ी भगाते हुए आप डेशिंग हैंसम नहीं दिखते आप लापरवा दिखते हैं आप बेपरवा दिखते हैं आप बेवकूफ दिखते हैं इसलिए कम से कम सडक पर जब भी गाड़ी चलाएं आप ध्यान से गाड़ी चलाएं आपकी ज उम्र खप जाती है अपने बच्चों की जिन्दगी बनाने में और उसके बाद दुक्का विशह है बड़ा पीड़ा दायक सीन में कई जगह देखती हूं कि एक माबाप मेहनत करते हुए हातों में आईटन पढ़ जाते हैं एडियां फट जाती हैं कपड़े मेले फट जाते ह और उसके बाद जब बेटे को पड़ा लिखा कर तयार करते हैं उसके बाद पढ़ी लिखी बड़े घर की थोड़ी बेटी आ जाती है तो माबाप की तरफ ध्यान नहीं देते हैं आज हमारे 60-70 प्रटिशत घरों में हालत ये है कि पुजुरुगों को रोटी तो मिल रही ह है लेकिन इज़त से रोटी नहीं मिल रही है इस चीज को बदलने की जरुरत है माबाप मैं आप से कहती हूँ जैसी भी परी स्थिती होती है माता-पिता आपको राजकुमार की तरह पालते हैं आपकी भी ड्यूटी है जैसी आपकी हैसियत है बुढ़ापे में उनको बाद इसी लास्ट बात जो मैं कह रही हूँ बेटियों को समझदार बनाईए बेटियों को बेटा मत बनाईए क्योंकि बेटे तो लापरवा होते हैं बेटियों को समझदार बेटी बनाईए जब वो घर से बाहर जाती है तो उसको समझाईए कि वो साथ अपने घर की इज़त ल जाए अपने सास साशुर की सेवा करें। आजकल मैंने नया 트ेंड देखा है, बेटियां मा ममी की तो बहुत चिनता करती हैं, लेकिन सास की चिनता नहीं करती हैं। ये गलत चीज है। औरत घर की धुरी होती है, अगर वृद्न लोगों की चिंता नहीं करेंगे तो हमारे व्रद्ध लोगों को सुरक्षा कैसे मिलेगी उन्हें सम्मान कैसे मिलेगा इनकी जिंदगी खुश कैसे होगी इसलिए कोई भी कौम तभी आगे बढ़ती है जब वो संसकारवान हो जब वो मेहनती हो जब वो शिक्षा पर ध्यान करें हमने यह सब किया है मैं आपको बढ़ाई देती हूं